यह देखिए एक टार्प को जो हमने में बोल्ड पे लगा है और एक हमने डाइबड पे रेक्टिफायर पे बलफ हमारा दिये चलना है और हम डारेक्ट लगाते हैं तो बलफ एक दम तेज जलेगा और जब हम ऐसे लगाते हैं रेक्टिफायर चेक करते हैं तो देखिए मंदा लाइट जो है हलकी जली हुई है इस सिगुंट लब हमारा रेक्टिफायर और डावेड ठीक है यह देखिए दूसरा और यह तीसरा है ऐसे हम में लाइट से अर्थ भी चेक कर लेते हैं यह हमारी लाइट की तार है यह हमारा कट आउट की लाइट वाली तार होती है अगर यह इससे बोलता तो आपकी रेक्टिफायर प्रेट खराब होती है तो देखिए दोस्तों हमने आपको दिखाई अल्टिनेटर की प्लेट कैसे चेक करते हैं अब हम आपको डी सी कंट से चेक करके दिखाएंगे रेक्टिफायर प्लेट वह ठीक है या नहीं तो देखिए यह हमारी बैटरी हम बैटरी से चेक करेंगे इसको रेक्टिफायर प्लेट को आप एक शिरिंज बना लीजिए ऐसे एक तार इसके लगा दिया और एकर्स इस प्लागा लीजिए एकार्स इस प्लागा लीजिए अब यह देखिए हमने बैटरी के थ्रू एक सीरीज तैयार कर लिया अब जैसे ही तार लगाएंगे बलब जल जाएगा ठीक है फ्रैंड्स अब आप रेक्टिफार उठाईए और एक तार यहां में बॉल्ट पे लगाएंगे और एक तार यहां डैवर्ड पे लाएंगे बलब चल रहा है ऐसे यह दूसरा डैवर्ड चेक करेंगे यह देखें बलब जल आए ऐसे हम तीसरा डैवर्ड चेक करेंगे ठीक है यह हम दीशी बॉल्ट से चेक कर रहे हैं और अब हम तार बदली करेंगे और दूसरे तार को हम मैन बोल पर लगाएंगे और एक तार हम डैवर्ड पर लगाएंगे यह देखिए अब बलब नेंजला ना दुसरे पर भी नहीं जलब और पूसरे पर भी नहीं जला ना उसका मतलब आपका का रेक्टिफायर ठीक है अब आपका रेक्टिफायर जलेगा बलब जल गया ठीक है इसका मतलब आपकी रेक्टिफायर बिल्कुर ठीक है यह से नहीं बोल ना चाहिए यह से बलब नहीं जलना चाहिए यह हमार ग Lup का रुण कटार है कि यहां से जलेगा कि यहां पर नहीं जलना चाहिए अखुआ ॉर्य है तो देस्तों देखें इस प्लैट को हमने चेक किया बिसी बोल्ट से